इसमें 10 बड़े बदला होने जा रहे हैं जिसका सीधा असर आपकी जेप और वित्ती यले इन दिन पर पड़ेगा दुनिया भर में नैसाल का जश्न जोर शोर से मनाया जा रहा है बैसे तो हर साल में कुछ ना कुछ बदला होते रहते हैं लेकिन 2020 में ऐसे बदला होने जा रहे हैं जिसका असर सीधा आपकी जेप पर पड़ेगा चिप वाले डेविट कार्ड ही चलेंगे नैसाल में आप पुराने डेविट कार्ड से कैश नहीं निकाल पाएंगे इसमें लगी मैगनेटिक स्ट्रिप बेकार हो जाएगी जिससे एटियम गरहा का डेटा पहचानती है एटियम से कैश निकालने के लिए OTP SBI ने एटियम से 10,000 रुपए से ज्यादा कैश निकालने के नियम बदल दिये हैं अब रात 8 बज़े से सुबर 8 बज़े तक पैसे निकालने के लिए OTP जरूरी होगा निफ्ट लेंदेन पर नहीं लगेगा चार्ज अब आपको निफ्ट के जरिये बैंकों से लेंदेन पर शुल्क नहीं चुकाना होगा निफ्ट में अब हफते के 24 घंटे 7 दिन ट्रांजेक्शन हो सकेगा रेपोरेट से जुड़े करज सस्ते होंगे SBI ने रेपोरेट से जुड़े करज का ब्याज 10.25 प्रतिशत घटा दिया है पुराने ग्रहकों को भी नए दरों का फायदा मिलेगा क्योंकि उनकी रीसे डेट भी एक जन्वरी है P.F. में खुद तैकर संगेंगे अंश्दान नए साल से वो कमपनिया भी भविशनेधी के दायरे में आएंगी जहां किवल 10 करमचारी काम करते हैं करमचारी ही P.F. का अंश्दान तैकर सकेंगे जहली पर हॉल मार्किंग अब अनिवारे सोनी चांदी की जहली पर हॉल मार्किंग अनिवारे होगी जहली पर हॉल मार्किंग के नियम 2000 से लागू है लेकिन हॉल मार्किंग अनिवारे नहीं थी इस वज़ां से अब दाम भी बढ़ सकते हैं रूपय यूपी आई पर नहीं लगेगा चार्ज नए साल में 50 करोन पैसे ज्यादा टरणोवर वाली कमपनियों को बिना MDR चार्ज के रूपय कार्ड यूपी आई QR कोड के जरीए भुगतान की सुविधा देनी होगी पैन से आधार के लिए 3 माह पैन कार्ड से आधार को लिंक करने के लिए मार्च 2020 तक का समय दे दिया गया है इंशुरेंस पॉलसी का प्रीमियम महिंगा आई आई डियने चेंज लिंक और नान लिंक जिवन वीमा पॉलसी में बनलाव की घोशना की है जिसे प्रीमियम महिंगा होगा वहीं LIC ने क्रेटर कार्ड से भुकतान पर लगने वाले चार्ज को भी खत्म करने की घोशना की है फास्टेक अब जरूरी वर्नाद दो गुना टोल नैसाल में 15 जनुवरी के बाद नैशनल हाइवे से गुजरने वाली गाड़ियों में फास्टेक अनवार होगा जिसके लिए एक रॉन फास्टेक जारी हुए हैं फास्टेक नहीं हुआ तो दो गुना टोल चुका नहोगा नैसाल में होने जारे 10 बड़े बदलाओं से आपकी जेप पर बड़ा असर पढ़ने वाला है